पूरे उत्तर भारत में इन दिनों प्रचंड गर्मी से लोगों का जीना मुहाल हो गया। एक और लोग चिलचिलाती गर्मी से परेशान हैं, तो दूसरी ओर मथुरा में पानी की किल्लत ने लोगों की दिक्कतों को दोगुना कर दिया। सुबह उठते ही मथुरा में लोगों को पीने के पानी की चिंता सताने लगती है। महिलाएं और बच्चे काफी काफी दूर से पानी भरकर लाने को मजबूर हैं। जिन बच्चों के हाथों में किताबें होनी चाहिए, उन हाथों में सुबह होते ही पानी के बर्तन दिखाई देते हैं। सौंख कस्बा के ऊंचे गांव में कई सालों से पीने के पानी की समस्या है। ग्रामीणों की लाख कोशिशों के बाद भी कोई सुनने को तैयार नहीं। चिलचिलाती धूप और गर्मी के कारण लोग काफी परेशान दिखाई दे रहे हैं।
शीला।
अच्छा, पानी से कितनी परेशानी रहती है आप लोगों को? कब से पानी इस तरीके से भर रहे हैं?
बहुत दिन आते भर रहे हैं बेटा, हमारी सुधे में तो मीठा पानी है नहीं।
तो यहाँ पे कोई नेता या जनप्रतिनिधि नहीं आता?
भुगत हमें दे के चले जाएं।
जिस टाइम चुनावी समय रहता है उस टाइम तो लोग बहुत वादे करते हैं।
हाँ, खूब बोल रहे हैं, कछु ना करें, जो कर लेंगे कर जाएंगे, फिर कोई सवाल नहीं है, फिर आने नहीं।
ये सभी छोटे बच्चे भी पानी भरते हैं, ये तो काफ़ी दिक्कतें रहती हैं आप लोगों
और फिर चाहे सामान्य लड़की हैं या रोडन पे अच्छी लग रहे हैं बेटी,
को। कब से तुम्हें यहाँ समय लगा, कितना समय लगता है पानी भरने में?
बहुत टाइम लगता है।
से ये दिक्कत चल रही है।
क्या नाम है?
मेरा नाम कुलदीप कश्यप है। 3 महीने से यहाँ पर पानी की दिक्कत चल रही है। नीचे दोनों टाइम नल आते हैं। 3 महीने से यहाँ पे पानी नहीं आ पा रहा, एक बूंद पानी नहीं आ रहा। काफ़ी परेशानी हो रही है। इसकी वजह से हम काम धंधे पर नहीं जा पाते हैं, ना एक भी हैंडपम्प है। सभासद के पास में चले गए, उन्होंने कह दिया काम करवा रहे, लेकिन आज तक वो काम नहीं हुआ। 3 महीने हो गए, चुनाव भी हो गए, चुनाव के बोर्ड भी खुल गए, उसके बाद में भी कोई सुनवाई नहीं है।
वहीं जब इस बारे में बीजेपी विधायक से बात की गई तो सुनिए उन्होंने जिस तरह अपना पल्ला झाड़ा।
ज़्यादातर आधे से अधिक गांव मेरे क्षेत्र के पेयजल के पानी से पीड़ित हैं। मैं कहना चाहूँगा, क्योंकि नीचे खारा पानी है और खारा पानी होने के कारण नीचे जितने भी आपके हैंडपंप लगवावे हम, यहाँ तक कि जल निगम की भी वो पाइपलाइन डली है, वो उससे भी आपूर्ति नहीं हो पा रही है। जो कहीं कहीं एक आध जो स्रोत है वहीं से, चाहे वो हैंडपंप के माध्यम से या किसी ने समरसेबल लगा रखी है, उनसे पानी आ रहा है। जहाँ तक पेयजल में रहता है, इसमें मुख्य जल निगम का रहता है, उसी का पेयजल जल आपूर्ति की जिम्मेदारी रहती है। जल निगम की स्थिति वास्तव में शोचनीय है।
एक और भीषण गर्मी और दूसरी ओर पीने के पानी की समस्या लोगों के सामने लगातार दिक्कतें खड़ी कर रही है। उम्मीद है कि प्रशासन लोगों की समस्या और शिकायतों की ओर ध्यान देगा और लोगों को साफ पीने का पानी जल्द ही बिना परेशानी के मिल सकेगा। Punjab Kesari टीवी के लिए मथुरा से मदन सरस्वत की रिपोर्ट।